आपके मंज़ पर गुराजमान भाती जंता पार्टी के मुरिश नेता अलवर जिलाई नगम आपके बीच में कमल का फूल लेकर के दुवारा गेजा है से मेरे बड़े भाई आधनिय रामे दियातों जी इस मंज़ पर गुराजमान हमारे किशंगर की चेर्मेन आधनी अतारावनी सिंगो साब खैरतल के चेर्मेन साब आधनी हरीश रोगा जी आधनी एक शुशिला यादो जी खैरतल के पूर्प चेर्मेन आधनी एक शोग डाटा जी मंज़ पर गुराजमान हमारे पार्टी के सभी वरिस नेतागन इस सवा में उपस्तेथ पूजा के योग मेरे बुजर्गों युवा सात्यों मात्रिशक्ति सबसे पहले तो मैं आप सबकी और विशेश रूप से आप सबको बहुत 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 धन्यवाद देना चाहूंगा कि आपकी आवाज पर सब कारिकर्ठाओं की आवाज पर क्षेति पी जन्ता की आवाज पर हमारे पार्टी के शीष नित्रथ को हमारे प्रदेश नित्रुत को आप सब की और से हार्दी बढ़ाई धन्यवाद और फादुवाद देना जाओंगा अभी आप सब सब्सक्राइब भारती जन्ता पार्टी की सर्कार की तेरा से अफारा तक कि फिशंगड का एक ऐसा से नहीं बचा था जो सड़तों के माध्यम से जोड़ा नहीं गया था और हकीकित्यून जार घालजियायोऌ सब्सक्राइब होताता कि दोलों के बीश में कूंप्टिचन इसबात ना होता हुब जयास प्रायभी वही मरिकना और विद्हान सवा में उफाने के बाद उस काम को कराना वो यदि किसी कार्यकरता में किसी राजितिक नेता में खूबी है तो आपके अपने लाटने नामें ज्यादव के अंदर है उसकी राजिति गड़ा इस राजिति की शुरुआ के नातर ही थी की बार्टी में जम के मान अइक्स से रिध्यार की परश़िक के मान करेथा और दो प्रदेश नित्रत में आपके बीच में भेजा तो जो 2100 वोट की जीत सुरिशित आप लोगों ने की थी वो केवल इसने की थी कि राम्हेत यादो भलाई शेत्र के लिए प्रत्याशी के नाते नया था प्रणोस की विधान सवा से टिकिट मांग रहा था लेकिन कारे करता के नाते आपके बीच में लगाता और संगर्श कर रहा था और उसका परिणाम था कि पहली बार जब किशनर विधान सवाद चेत्र बनी तो आपने अपने नाजले रामेत यादो को इस्टो वोटों से जिता करके राजिस्तान विधान सबार के अंदर बेजा जब आपके लिए संगर्श किया आपके लिए काम किया तो दोजार तेरह में 30 मिली और आपने अपने लाजले रामेत को तेरह जार से जिता करके राजिस्तान विधान सबार में भी जा लेकिन मेरी समझ में नहीं आ रहा कि 1318 के बीच में इतना काम करने के बाद और अभी ध पराई देता हूं खैरत जिला बनने की खैरत और तिजारा जिला बनने की लेकिन विधान सबागे विधान सबागे बोला हुआ एक एक शब्व और बीचांश करोगे तो वह विधान सबागे लिखाम मिलेगा तेरा से अप्ठारा में आधनी वसुंदा राजे जी की नित्रत्वाली सरकार थी आपको ध्यान होगा आधनी के अंदेल की आधनी महमश्री उसक्त भी जिले बनाने की मान आई थी और लगबग लगबग हर जनकतिनी दिचारा था कि उसका छेट जिला बने और मुझे ध्यान है उसक्त में विधान सवा में माननी है महमश्राजबा भी जाव में उस विधान सवा की कारवाई को देख रहा था मैट करके और जब बजट सत्र के अंदर आपके अपने लागने राम हेजी बोल रहे थे मैं कोई अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूं विधान तरीके से मांग उठाई थी कि यदि जिला बनाए जाए तो खैरतल को जिला बनाने की मांग में रखता हूं पुझोर्ट तरीके से मांग की थी और जब हम दोनों विधान सवा से निकल के आपके आठ बटा चोविस सरकारी बंगले पर पहुंचे थे तो मैंने एक बात इस अचया बनेगा नहीं कि इनों से यहां कि मैन अफरीट की जंता की मांग को भगां में तर जब तक स्परातर रहुं तो दो अदमी रामेंटी दौरा फ्हेरतर दिले की नियू उश्कर के अंदर रगती गहीती वह वह मैं आपको धन्यवाद देता हूँ रामेंट्जी यदि उस वक्त आप फ्हेरतर दिले की मान उठाने की के राजिस्टान की घांशमा में नहीं तरते तो संभवते ही जिलाद नहीं बन पाता जिसका शर्याद दीव चंद खेरिया लियों चैक कॉंगरेस के नेता ले रहे हो लेकिन नीव तो बोजाद 13-18 की पार्टी जन्ता पार्टी की नेते तो इसाकार में रखाती है मैं धन्यवाद देना चाहूंगो आपको कि लगा कर शेटर की बात को आम जन्ता के बीच में उठाना संदर्श के मार्जम से उठाना विदान सभा में उठाना और एक ऐसे कारे करता को नरिंदर मोधी जी ने आपके बीच में कमल का फूल लेकर के बैटा है अगर निमंदों और ये कि लांज ने ऋन्हें यह मिश्ण करेगा 524 के लोग चरह की और जिसकता वाकावन्ठ संपूर राजस्तान के अंदर हैं संपूर्ड जिले के अंदर हैं 118 विधान सभा हमारे अलवर्ज बिल्य के अंदर आती है 11 की 11 विधान सभा उपर कमल का फूल फिलने जारा है अगो होड इस बाथ की है किस विदान सबसेट से तो कमल का फूल कितने अधिकमतों से जीत के जाता है राजस्तान के रुजान की बात करूँ तो 163 से अधिक सीटों की माला सब आप सब की ताकत के बन पर हम अपने यश्यश्य पुठान मंद्री आदर्णी नरेंदर मौदी जी के नित्रत में 3 दिसंबर को जो परिणाम आएंगे तो उस 163 तमल के फूल की मालाओं में जो आदर्णी नरेंदर मौदी जी को राजस्तान की जन्ता भेट करने वाली है उसमें पिशंगर का तमल का फूल भी शामिर होना चाहिए मत्दान वाले मक्सर्स देखा जानता है अब ढाली आएंगे बारा वज़े डाल देंगे तीन वज़े डाल देंगे एक बोट की कीमत होती है एक बोट की कीमत यह जानते थे पादर मेंटर गहरी वाजते ही जानते थे जिनकी सरकार एक बोट से चली गई एक बोट की कीमत जानता था तो वर्तमान राजुत्तान विधांसवा का कि आप सब लोग स्वेम रामेद यादो बंकर के इस चुनाव को लड़ेंगे और एक एक बोट की चिंता करेंगे मद्दान साथ बज़े से शुरू होने तक छे बज़े तक एक एक बोट को कमल के फूर का बटन दवा करके रामेद यादो की जी सुनशित 25 को आज लेकिन आप की दाकत के बल पर राजस्तान के परिणाम आए लेकिन मैं चाहता हूं कि राजस्थान का जब परिणाम आए तो किशंगर विधांसवाग छेत्र से सबसे अधिक मतों से जीतर के आधनी राम हेटी जाएं बहुत भूर धन्यवाज जैंभारत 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 माता की नरेंदर्मों की जिन्दाबाद